अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को इस बचे हुए पीसेस के अंदर umbrella frock कि कटींग बताऊंगी। देखिए पहले साइज देखेंगे हम। फ्रॉक की साइज है अट्ठाईस इंच लेंथ, इसका शोल्डर है नाइन इंच, इसका आर्मोल यानी बगल है साढ़े चार इंच, इसका फ्रॉक का चेस्ट है फोर्टीन इंच, कमर की लंबाई यानी कि जो बॉडी के ऊपर घेरा आता है ऊपर घेरे के ऊपर बॉडी का साइज वो दस इंच है और कमर की चौड़ाई है बारह इंच। तो हम पहले अट्ठाईस इंच के फ्रॉक को दो हिस्से में बांट लेंगे। तो दो हिस्से में बांटने के लिए हम कमर की जो लंबाई है दस इंच उसे यहाँ लिख लेंगे। तो जब हम दस इंच लेंगे तो अट्ठाईस में से जब हम दस माइनस करेंगे यानी निकाल देंगे तो बचता है अठारह इंच। तो ये अठारह इंच हमारा यहाँ पर नीचे आएगा। तो ये अठारह इंच पे हम मार्जिन मिलाएंगे, इसमें एक इंच मार्जिन मिलाएं तो ये ग्यारह इंच आएगा और इसमें एक इंच मार्जिन मिलाएंगे तो ये उन्नीस इंच आएगा। तो अब ये हो गई हमारी लंबाई जो हमने अलग-अलग कर ली है। देखिए अब शोल्डर हमारा नाइन इंच है तो नाइन इंच को हम नाइन इंच को हाफ करेंगे क्योंकि शोल्डर को हाफ किया जाता है तो ये फोर एंड हाफ है और बगल को हम हाफ नहीं करते तो ये साढ़े चार इंच है, हम साढ़े चार इंच यहाँ पर लिख लेंगे इस तरह। अब चेस्ट का हिस्सा फोर्टीन इंच है यानी चौदह इंच, तो जब हम इसे हाफ करेंगे तो ये सात इंच यानी सेवन इंच बन जाएगा। अब कमर की चौड़ाई का हिस्सा, लंबाई तो हमने यहाँ ले ली है, कमर की चौड़ाई का हिस्सा ट्वेल्व है, उसका हाफ सिक्स होता है। इसके बाद हम यहाँ पर अंदर मार्जिन रखते हैं यानी कि माया। और ये umbrella frock का जो कोना होता है इसे हम ट्वेल्व का हाफ करके सिक्स लेते हैं। ट्वेल्व का हाफ सिक्स यहाँ लेंगे हम। अब देखते हैं कपड़े को हम पहले टू फोल्ड लेंगे और उसे मोड़ते हुए फोर फोल्ड कर लेंगे। पहले हम दो पदर कपड़ा लेंगे और उसे बाद में मोड़कर चार पदर कर लेंगे। देखिए अब मैं कपड़े पर बताऊंगी यही डायग्राम डालकर। ये हमारा कपड़ा है, ये बॉडी का है और ये घेरे का कपड़ा है। देखिए ये जो हमारा बचा हुआ पीस है इसे टू फोल्ड लिया है हमने, ये दो पदर है। अब यहाँ पर कॉर्नर पर इस तरह उंगली रखते हुए हम इस कपड़े को इस तरह फोल्ड करके बिछा लेंगे। देखिए हमने इस तरह कॉर्नर कोना बना लिया है, कॉर्नर पे फोल्ड कर दिया है कपड़े को। अब हम जिस तरह डायग्राम में बताए थे कि छह इंच लेना है हमें, तो यहाँ पर हम सिक्स इंच लेंगे ये हिस्से में टेप से। देखिए इस तरह हम टेप को रखते हुए छह इंच लेंगे। देखिए बाहर भी हमारा टेप नहीं छूटना चाहिए और इधर भी हमारा नंबर बराबर होना चाहिए। तो इस तरह हम सिक्स इंच का एक निशान ले लेंगे। ये हमारे कमर का निशान हो गया। देखिए दोनों हिस्से बराबर होना चाहिए। यहाँ पर भी हमारा ये पौने आठ इंच है और यहाँ पर भी हमारा ये पौने आठ इंच है। तो इस तरह ये दोनों हिस्से भी हमारे बराबर में होना चाहिए। अब हम इसकी लंबाई लेंगे घेरे की। देखिए बुक में छह इंच हो गया है। अब लंबाई उन्नीस इंच लेना है तो ऊपर से टेप रखते हुए हम लंबाई लेंगे, यानी टेप रखते हुए हम टेप को हटाते हुए इस तरह उन्नीस इंच लेंगे। तो देखिए मैं छह इंच पर टेप रख रही हूँ। यहाँ पर छह इंच पर टेप रखते हुए अब मैं उन्नीस इंच का डायग्राम ले लूंगी इस तरह। देखिए इस कपड़े के अंदर उन्नीस इंच की लंबाई नहीं आ रही है, यहाँ पर कपड़ा कम है, इसके लिए हम सोलह इंच ले लेंगे, तीन इंच कम कर देंगे। देखिए इस तरह मैं सोलह इंच पर निशान लगा रही हूँ। ऊपर से हम टेप एक बार पकड़ेंगे और नीचे दो बार हटाते हुए निशान लगाएंगे इस तरह। अब मैं ऊपर का भी टेप हटाऊंगी थोड़ा, नीचे दो बार निशान लगा लेंगे हम, ऊपर एक बार टेप को हटाएंगे, इसी तरह नीचे टेप को दो बार हटाते हुए सोलह इंच पर हम निशान बना लेंगे इस तरह। देखिए अब सब निशानों को मैं मिला लूंगी। अब ऊपर का भी हम कट करेंगे और नीचे का भी हिस्सा कट करेंगे। देखिए इस तरह हमने इसे भी ऊपर के हिस्से को भी कट कर लिया है और नीचे के हिस्से को भी कट कर लिया है। तो ये इस तरह हमारा घेरा बन चुका है, टू फोल्ड का अम्ब्रेला घेरा। देखिए ये सोलह इंच का घेर निकल चुका है। अब हम इसकी बॉडी कट करने का तरीका बताएंगे। देखिए इसके अंदर व्हाइट कलर है, इसके लिए हम इस फ्रॉक की बॉडी व्हाइट कलर में लगा रहे हैं क्योंकि ये बचे हुए पीसेस है। तो देखिए इसे हमने टू फोल्ड करके रख लिया है। ये टू फोल्ड है इस तरह और ये टू फोल्ड है, यानी कि चार पदर कपड़ा है ये, ये मोड़ा हुआ हिस्सा है। तो यहाँ पर हम लंबाई लेंगे। देखिए पहले बॉडी का साइज देख लेते हैं। टेन में वन मिलाकर अलेवन इंच लेंथ लेनी है। तो यहाँ पर हम इस तरह टेप को रखते हुए अलेवन इंच का निशान बनाएंगे। देखिए इस तरह हम ऊपर के निशान पर वन नंबर पर एक निशान लेंगे और नीचे अलेवन इंच पर एक निशान ले लेंगे। ये हो गई हमारी लंबाई। अब शोल्डर है हमारा नौ इंच, नौ का आधा होता है साढ़े चार इंच। तो इस तरह मैं साढ़े चार इंच का शोल्डर ले रही हूँ। अब आर्मोल, आर्मोल भी हमारा साढ़े चार इंच है, तो साढ़े चार इंच इस तरह हम खड़ी टेप लेंगे और इसे रुकाएंगे। अब जहाँ हमने साढ़े चार इंच रुकाया हुआ है वहाँ छाते का हिस्सा लेंगे, यानी कि फोर्टीन इंच है उसका हाफ सेवन, चौदह इंच का हाफ होता है सात इंच। तो ये हमारा सात इंच हो गया। हमने लकीर आगे खींची है लेकिन सात इंच पर इसे रुकाया है। और हम इसमें मार्जिन भी लेंगे, मार्जिन हम दो इंच ले रहे हैं क्योंकि ये कॉटन का कपड़ा है, पानी में डालने के बाद टाइट होता है, इसलिए हम दो इंच मार्जिन ले रहे हैं। अब नीचे कमर की चौड़ाई है बारह इंच, बारह का आधा होता है छह इंच, तो इस तरह हम छह इंच ले रहे हैं और माया दो इंच। तो ये हमारा देखिए इस तरह हम अंदर से निशान से अंदर के निशान को और बाहर के निशान से बाहर के निशान को मिला लिए और यहाँ पर इस तरह राउंड बना लेंगे। अब हम इसे कट कर लेंगे।
देखिए हमने इसे कट कर लिया है, अब हम इसके नेक बताएँगे। देखिए गले की चौड़ाई लेंगे हम पौने दो इंच, यानी कि टू पॉइंट कम टू इंच में। ये हो गया चौड़ाई और सामने का गला हम लेंगे साढ़े चार इंच। तो देखिए इस तरह टेप को खड़ी रखते हुए साढ़े चार इंच पे मैं इस तरह बॉक्स बना रही हूँ। अब हम यहाँ पर हाफ़ इंच रखते हुए इसे राउंड करेंगे। सेम इसी तरह हमने पीछे का भी गले को कर लेना है। चौड़ाई हमें पौने दो इंच लेनी है इसकी और लंबाई इसकी हमने चार ली है। तो इसे इस तरह राउंड कर लेंगे। अब हम इन दोनों गलों को भी कट करेंगे। देखिए इस तरह ये गले हमारे राउंड आना चाहिए। इसी तरह मैं पीछे के गले को भी कट करूँगी। देखिए इसका जो कोने का कपड़ा बचा हुआ था umbrella frock का, इसे हम इस तरह ओपन करेंगे और फ्रंट का नेक इस पर बनाएँगे हम। सामने थोड़ा सा डिज़ाइन करने के लिए पिंक कपड़ा लिया है मैंने। इसे भी हम इस तरह कट कर लेंगे पहले। देखिए मैं इसे इस तरह, पट्टी भी यही होगी हमारी। इसके बाद मैं आर्मोल में भी इसे कट कर रही हूँ इस तरह। अब देखिए ये इतना कपड़ा है, इस तरह राउंड। तो हम यहाँ पर लेस भी लगा सकते हैं या फिर इसे इस तरह ओपन करके उल्टे पर से सी के सीधे पर पलटी करेंगे हम। जब हम इसे उल्टे पर से सींगे और सीधे पर पलटी करेंगे तो पिंक कलर का धागा चढ़ाते हुए यहाँ पर मोड़कर सिलाई कर लेंगे, यानी कि यहाँ पर राउंड बना लेंगे। तो इस तरह हमारा गले का डिज़ाइन भी हो गया, पैच हो जाएगा और गले की पट्टी भी इसी में हो जाएँगी। तो पीछे की पट्टी हम व्हाइट कपड़े में कट करेंगे। ये जो हमारा व्हाइट कपड़ा है, यहाँ पर हम पट्टी लेंगे। देखिए इस तरह मैं फोल्ड कपड़ा ले रही हूँ। इस फोल्ड कपड़े पे भी मैं इस तरह पट्टी को रख रही हूँ और इसे राउंड बना रही हूँ, ऊपर भी निशान लगा रही हूँ। देखिए इस तरह हमने ये पट्टी को भी कट करने के लिए पहले अंदर का नेक कट कर लिया और ऊपर से भी ज़्यादा कपड़ा निकाल दिया है। अब इस तरह लेते हुए हम साइड से एक से सवा इंच की पट्टी कट कर लेंगे बैक साइड की। ये हमारे पीछे के हिस्से की पट्टी है। अब ये हमारी फ्रंट की पट्टी और ये बैक साइड की पट्टी। अब हम इसमें आस्तीन कट करेंगे व्हाइट कलर में। देखिए हम इसमें हाफ़ आस्तीन लगाएँगे। ये जो बचा हुआ कपड़ा है हमारा, इसके अंदर हम हाफ़ आस्तीन के लिए इसे फोल्ड कर लेंगे, फोर फोल्ड। और इसकी आस्तीन की लंबाई लेंगे। चार इंच रेडी आना है हमें। चार में हम डेढ़ मिलाकर साढ़े पाँच इंच लेंगे। और देखिए इसे ढलाने के लिए, यानी कि शेप लेने के लिए अढ़ाई इंच पर से एक लकीर ले लेंगे। नीचे की चौड़ाई है आस्तीन की, चार इंच रेडी, डेढ़ इंच माया लेके हम साढ़े पाँच लेंगे। और ऊपर का जो शेप होता है, ये कट बगल हम मापते हैं, या माप भी सकते हैं, या फिर ये बगल को हम इस तरह रखते हुए भी ले सकते हैं।
देखिए मैं माप कर बताती हूँ कट बगल, यानी ये जो बगल हमने कट किया हुआ है इसे इस तरह माप लेंगे। देखिए ये साढ़े आठ इंच पे एक काड़ी है, तो यहाँ पर हम साढ़े आठ इंच पर एक काड़ी ले लेंगे। देखिए बराबर इतना ही आया ये, और इसे हम इससे मिला लेंगे। अब शेप देते हुए आधे हिस्से तक ऊपर शेप देंगे हम, आधे हिस्से के बाद नीचे शेप देंगे। देखिए मैं अब आस्तीन कट करके बता रही हूँ। ये हमारा इस तरह आस्तीन कट हो रहा है और यहाँ बीच में कट लगा लेंगे। अब ये देखिए नीचे फोल्ड किया हुआ है, इसे मैं ओपन कर रही हूँ, यानी हमारा आस्तीन भी कट हो चुका है। अब ये जो बची हुई हमारी कपड़े की पट्टी है इसे हम नीचे आस्तीन में पाइपिंग करेंगे, यानी कि पिंक तागा चढ़ाते हुए हम चौड़ी पट्टी आस्तीन में लगाएंगे, तो इसे हम कट कर लेंगे इस तरह बराबर हिस्से में इसे कट कर लेंगे। और यहाँ पर सीधे आस्तीन पर पहले हम मोड़ कर सीधे आस्तीन सिलाई करेंगे, उसके बाद यहाँ से दोनों बाजू से मोड़ कर रखते हुए हम ये पिंक पट्टी लगाएंगे। तो ये मेरा umbrella frock का वीडियो था। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.